नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस YouTube channel पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। इससे पहले मैंने उत्तराखंड पर आधारित प्रश्नों की तीन श्रृंखलाएं आपके सम्मुख अपने चैनल पर प्रस्तुत की हैं। प्रवक्ता भर्ती परीक्षा का जो स्क्रीनिंग परीक्षा का सिलेबस है उसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु अभी शेष हैं। उसी में से एक बिंदु है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, ठीक है, जिसे R.U.S.A. भी कहा जाता है, ठीक है, इसी तरीके से इसको दिखाया जाता है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। अगर आप प्रवक्ता भर्ती परीक्षा की स्क्रीनिंग परीक्षा के सिलेबस को देखें तो उसमें R.U.S.A. भी उसमें सिलेबस में है, जिससे संबंधित प्रश्न परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है। आज हम इस वीडियो में R.U.S.A. पर चर्चा करेंगे, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। R.U.S.A.Rashtriya Uchchtar Siksha Abhiyaan R.U.S.A., ठीक है। तो इसके बारे में हम देखेंगे। राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान R.U.S.A. ओब्लिक R.U.S.A. भारत सरकार की एक प्रायोजित योजना है जिसे राज्यों के पात्र उच्चतर शैक्षिक संस्थाओं को वित्त पोषित करने के उद्देश्य से वर्ष 2013 में प्रारंभ किया गया था, ठीक है। तो यह एक भारत सरकार की प्रायोजित योजना है जिसे राज्यों के पात्र उच्चतर शैक्षिक संस्थाओं को वित्त पोषित करने के उद्देश्य से वर्ष 2013 में प्रारंभ किया गया था। आगे चलते हैं। केंद्र सरकार द्वारा अक्टूबर 2013 में R.U.S.A. को प्रारंभ किया गया था। R.U.S.A. का उद्देश्य राज्यों में उच्चतर शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रयास करना है। इस अभियान के तहत राज्यों के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में समानता, सभी की पहुंच और उत्कृष्टता बढ़ाने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है, ठीक है। तो यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है जिसे हम R.U.S.A. कहते हैं। इसका उद्देश्य उच्चतर शिक्षा को, को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रयास करना है। इस अभियान के तहत राज्यों के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में समानता, सभी की पहुंच और उत्कृष्टता को बढ़ाने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, केंद्रीय वित्त पोषण सामान्य वर्ग के राज्यों के लिए पैंसठ अनुपात पैंतीस के अनुपात में और विशेष वर्ग के राज्यों के लिए नब्बे अनुपात दस के अनुपात में मापदंड आधारित और आउटकम अधीन होगा। ठीक है, तो इसके तहत राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान या R.U.S.A. के तहत जो वित्त पोषण दिया जाता है उसमें सामान्य वर्ग के राज्यों के लिए इसका अनुपात पैंसठ अनुपात पैंतीस है और विशेष वर्ग के राज्यों के लिए इसका अनुपात नब्बे अनुपात दस है, जिसमें पैंसठ प्रतिशत इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट इसको इसका भुगतान करती है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट, और बाकी का पैंतीस प्रतिशत भाग स्टेट गवर्नमेंट इसका इस सहायता को देती है। ये सामान्य वर्ग के राज्यों के लिए है, लेकिन विशेष वर्ग के राज्यों के लिए इसका अनुपात नब्बे अनुपात दस है, जिसमें नब्बे प्रतिशत भाग सेंट्रल गवर्नमेंट प्रदान करती है और दस प्रतिशत भाग स्टेट गवर्नमेंट इसका भुगतान करती है। ठीक है, आगे चलते हैं। चिन्हित संस्थानों में पहुँचने से पहले निधियन केंद्रीय मंत्रालय से राज्य सरकारों ओब्लिक संघ शासित प्रदेशों के माध्यम से राज्य उच्चतर शिक्षा परिषदों को जाता है। राज्य उच्चतर शिक्षा योजनाओं के समालोचनात्मक मूल्यांकन के आधार पर राज्यों को निधियन दिया जाता है, जो उच्चतर शिक्षा में समानता, पहुँच, उत्कृष्टता के मामलों को सुलझाने के लिए राज्य की कार्य योजना की व्याख्या करता है। ठीक है, तो R.U.S.A. के तहत जो वित्त पोषण दिया जाता है उसमें सामान्य वर्ग के राज्यों के लिए इसका अनुपात पैंसठ पैंसठ अनुपात पैंतीस है, जिसमें पैंसठ प्रतिशत हिस्सा केंद्र सरकार वहन करती है तथा पैंतीस प्रतिशत का भुगतान राज्य सरकार करती है। लेकिन विशेष वर्ग के राज्यों के लिए यह इसका अनुपात नब्बे अनुपात दस है, जिसमें नब्बे प्रतिशत भाग केंद्र सरकार भुगतान करती है तथा दस प्रतिशत भाग राज्य सरकार भुगतान करती है। ठीक है, और इस भुगतान को करने से पहले, इस वित्त पोषण की सहायता को देने से पहले चिन्हित संस्थानों में पहुँचने से पहले, इस निधि को चिन्हित संस्थानों में पहुँचने से पहले निधियन केंद्रीय मंत्रालय से राज्य सरकारों ओब्लिक संघ शासित प्रदेशों के माध्यम से राज्यतर राज्य उच्चतर शिक्षा परिषदों को जाता है। राज्य उच्च शिक्षा योजनाओं के समालोचनात्मक मूल्यांकन के आधार पर राज्यों को निधियन दिया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले जो इसका भुगतान है वो वह राज्य उच्चतर शिक्षा परिषद, परिषदों को जाता है। और इन्हीं के बाद में राज्य उच्चतर शिक्षा योजनाओं के इन्हीं के द्वारा जो राज्य उच्चतर शिक्षा योजनाओं का समालोचनात्मक मूल्यांकन के आधार पर राज्यों को निधि दिया जाता है, ठीक है, इनके द्वारा, राज्य उच्चतर शिक्षा परिषदों के द्वारा। पहले केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा राज्य उच्चतर शिक्षा परिषदों को जाता है या यह वित्त पोषण, उसके बाद इनके समालोचनात्मक मूल्यांकन के आधार पर यह राज्यों को दिया जाता है, ठीक है। जो उच्च और इस निधि का उपयोग किस लिए किया जाता है? इसका उपयोग फिर उच्चतर शिक्षा में समानता, पहुंच, उत्कृष्टता के मामलों को सुलझाने के लिए राज्य की कार्य योजना की यह व्याख्या करता है, ठीक है। जो ये निधि आती है इसका उपयोग उच्चतर शिक्षा को बढ़ावा देना है, ये तो मैंने हम पहले डिस्कस किया हमने, और उस उसके अंतर्गत उच्चतर शिक्षा में समानता, पहुंच, उत्कृष्टता के मामलों को सुलझाना और, और राज्य की कार्य योजना की व्याख्या की जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब हम आते हैं इसकी पृष्ठभूमि पर। पृष्ठभूमि, केंद्र सरकार द्वारा अक्टूबर 2013 में R.U.S.A. को प्रारंभ किया गया था, ठीक है, अक्टूबर 2013 में इसको प्रारंभ किया गया था। अगला पॉइंट, R.U.S.A. का उद्देश्य राज्यों में उच्चतर शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रयास करना है, ठीक है। अगला पॉइंट, इस अभियान के तहत राज्यों के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में समानता, सभी की पहुंच और उत्कृष्टता बढ़ाने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है, ठीक है। अगला पॉइंट, वर्ष 2016-17 से केंद्र सरकार R.U.S.A. पर हर साल औसतन 1500 करोड़ रुपए खर्च करती है, ठीक है। तो आपने देखा कि केंद्र सरकार द्वारा अक्टूबर 2013 में R.U.S.A. को प्रारंभ किया गया था। इसका उद्देश्य राज्यों में उच्चतर शिक्षा का को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रयास करना है। इसके तहत राज्यों के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में समानता, सभी की पहुंच, उत्कृष्टता के बढ़ाने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। वर्ष 2016-17 से केंद्र सरकार R.U.S.A. पर हर साल औसतन 1500 करोड़ रुपए खर्च करती है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब हम आते हैं उद्देश्य एवं विशेषताओं पर, ठीक है। उद्देश्य एवं विशेषताओं पर, ठीक है। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं, निर्धारित मापदंडों को सुनिश्चित करते हुए राज्य संस्थान संस्थाओं की समग्र गुणवत्ता में सुधार करना और प्रत्यायन को अनिवार्य गुणवत्ता आश्वासन कार्य ढांचे के रूप में अंगीकार करना, ठीक है। ये पहला पॉइंट है जिसमें निर्धारित मापदंडों को सुनिश्चित करते हुए राज्य सरकार संस्थाओं की समग्र गुणवत्ता में सुधार करना और प्रत्यायन को अनिवार्य गुणवत्ता आश्वासन कार्य ढांचे के रूप में अंगीकार करना। अगला पॉइंट देखते हैं, राज्य स्तर पर योजना और मॉनिटरिंग के लिए संस्थानिक ढांचे का निर्माण करके राज्य विश्वविद्यालयों में स्वायत्तता प्रोत्साहित करके और संस्थाओं के अभिशासन में सुधार करके राज्य उच्चतर शिक्षा प्रणाली में परिवर्तनकारी सुधार करना। ठीक है, तो राज्य स्तर पर योजना की मॉनिटरिंग के लिए एक संस्था का निर्माण इसमें करना करने की योजना है, जिसमें पूरे राज्य के विश्वविद्यालयों की एक मॉनिटर मॉनिटरिंग के लिए एक संस्था होगी और जो विश्वविद्यालयों में स्वायत्त स्वायत्तता को प्रोत्साहित करेगी तथा संस्थाओं के अभिभाषण में सुधार करना इसका लक्ष्य होगा और उच्चतर शिक्षा प्रणाली में यह एक क्रांतिकारी परिवर्तन इसमें ला सकती है और आ, कुछ नए परिवर्तन कर सकती है। ठीक है, अगला पॉइंट देखते हैं, संबंधन शैक्षिक और परीक्षा प्रणाली में सुधारों को सुनिश्चित करना। ठीक है, यानी शैक्षिक और परीक्षा प्रणाली में सुधारों को सुनिश्चित करना भी इसका उद्देश्य है। किसका? R.U.S.A. का। आगे चलते हैं। हाँ, अगला पॉइंट है असेवित और अल्पसेवित क्षेत्रों में संस्थाओं को स्थापित करके उच्चतर शिक्षा में पहुंच बनाने में क्षेत्रीय असंतुलनों को संतुलित करना। ठीक है, इसका अर्थ यह है कि जहां उच्च शिक्षा की पहुंच नहीं है वहां उच्च कुछ छोटी छोटी उच्च शिक्षण संस्थाएं स्थापित करना ताकि क्षेत्र और उस इस आ, इस इन उच्च शिक्षण संस्थाओं की स्थापना में क्षेत्रीय असंतुलन को असंतुलनों का ध्यान रखना जिससे कि वहाँ संतुलन लाया जा सके। आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है अनुसूचित जाति ओब्लिक अनुसूचित जनजाति और सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों को उच्चतर शिक्षा के पर्याप्त अवसर प्रदान करके उच्चतर शिक्षा के क्षेत्र में समानता में सुधार करना, महिलाओं, अल्पसंख्यकों और निःशक्त जनों के समावेशन को प्रोत्साहित करना। ठीक है, तो इसके अंतर्गत अनुसूचित जाति ओब्लिक जनजाति और सामाजिक और शैक्षिक रूप से जो पिछड़े हुए वर्ग हैं उनको उच्च शिक्षा के समान अवसर प्रदान करने का लक्ष्य है। ठीक है, और उच्च शिक्षा के क्षेत्र में समा, समानता में सुधार करना, महिलाओं कौमा अल्पसंख्यकों और निःशक्त जनों के समावेशन को प्रोत्साहित करना भी राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान के अंतर्गत आता है। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अब देखते हैं इसके कुछ घटक हैं, उस घटकों के बारे में हम चर्चा करेंगे।
घटक। राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान वर्तमान स्वायत्त कॉलेजों के प्रोन्नयन और कॉलेजों के सामूहिक परिवर्तन द्वारा नए विश्वविद्यालयों को स्थापित करेगा। यह नए मॉडल कॉलेजों, कॉमा नए व्यावसायिक कॉलेजों को स्थापित करेगा और विश्वविद्यालय और कॉलेजों को अवसंरचनात्मक सहायता प्रदान करेगा। संकाय भर्ती सहायता, संकाय सुधार कार्यक्रम और शैक्षिक प्रशासकों के नेतृत्व संबंधी विकास भी इस योजना के महत्वपूर्ण भाग हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। कौशल विकास को बढ़ाने के लिए पॉलिटेक्निक की वर्तमान केंद्रीय योजना को R.U.S.A को प्रस्तुत किया गया है। इनके अतिरिक्त R.U.S.A भाग लेने वाले राज्यों के संस्थाओं में सुधार, पुनर्गठन और क्षमता विकास संबंधी सहायता भी देता है। ठीक है, तो इसके जो घटक के अंतर्गत इसमें नए कॉलेजों की स्थापना की बात इसमें की गई है, जो कि R.U.S.A का लक्ष्य है। नए नए कॉलेज स्थापित करना, जिसमें नए मॉडल के कॉलेज हैं, और व्यावसायिक कॉलेजों को स्थापित करना, जिससे कि व्यावसायिक शिक्षा को प्रोत्साहित किया जा सके। ठीक है, और विश्वविद्यालय कॉलेजों को अवसंरचनात्मक सहायता प्रदान करना, संकाय भर्ती सहायता है, संकाय सुधार कार्यक्रम, शैक्षिक प्रशासकों के नेतृत्व संबंधी विकास भी इस योजना के महत्वपूर्ण भाग है। कौशल और विकास बढ़ाने के लिए पॉलिटेक्निक की वर्तमान केंद्रीय योजना को R.U.S.A ने प्रस्तुत R.U.S.A को प्रस्तुत किया गया है। इस अर्थात पॉलिटेक्निक, नए नए पॉलिटेक्निक को के स्थापना का दायित्व भी अब R.U.S.A को सौंपा जाएगा। ठीक है, जिससे कि तकनीकी शिक्षा का विकास हो सके और रोजगार के साधन उपलब्ध हो सकें। इसके अतिरिक्त R.U.S.A भाग लेने वाले राज्यों के संस्थाओं में सुधार, पुनर्गठन और क्षमता विकास संबंधी सहायता भी देता है। ठीक है, मतलब स्किल डेवलपमेंट में कुछ नए नए स्किलों को सिखाना, इसमें भी रूस R.U.S.A अपना योगदान देता है। आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं इसके प्रभाव और लक्ष्य क्या हैं। प्रमुख प्रभाव और लक्ष्य। प्रमुख प्रभाव एवं लक्ष्य। राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा कोष 2020 तक देश के कुल नामांकन अनुपात को 30 प्रतिशत तक बढ़ाएगा। सामाजिक रूप से वंचित समुदायों को उच्च शिक्षा के लिए उचित अवसर प्रदान करने के जरिए उच्च शिक्षा में समानता को सुधारेगा। ठीक है, तो 2020 तक का जो इसका लक्ष्य यहाँ पर दिया गया है कि कुल नामांकन के अनुपात को 30 प्रतिशत तक बढ़ाना और सामाजिक रूप से वंचित समुदायों को उच्च शिक्षा के लिए उचित अवसर प्रदान करने के जरिए के जरिए उच्च शिक्षा में समानता को सुधारना सुधारना इसका लक्ष्य निर्धारित किया गया है 2020 तक। और राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा कोष यहाँ पर कोष की बात की गई है, इसके द्वारा 2020 तक तीस प्रतिशत को नाम, तीस प्रतिशत नाम, नामांकन को बढ़ाना और सामाजिक रूप से वंचित समुदायों को उच्च शिक्षा के उचित अवसर प्रदान करने के जरिए उच्च शिक्षा में समानता को सुधारने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है RUSA का। आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं स्थानिक अनुक्रम। स्थानिक अनुक्रम, सॉरी, यह है सांस्थानिक अनुक्रम, ठीक है, सांस्थानिक अनुक्रम, ठीक है। आप यहाँ देखिए, स्थानिक नहीं, सांस्थानिक अनुक्रम या संस्था, संस्थानिक अनुक्रम, संस्थानिक अनुक्रम कहना चाहिए, ठीक है। इसके अंतर्गत देखते हैं, RUSA को संस्थानिक ढांचे के द्वारा कार्यान्वित और मॉनिटर किया जाता है, जिसमें राष्ट्रीय मिशन प्राधिकरण, परियोजना अनुमोदन बोर्ड और केंद्रीय स्तर पर राष्ट्रीय परियोजना निदेशालय और उच्च राज्य स्तर पर राज्य उच्चतर शिक्षा परिषद और राज्य परियोजना निदेशालय शामिल हैं, ठीक है। तो इसका जो संस्था, जो सांस्थानिक ढांचा है, संस्थानिक ढांचा है, इसके द्वारा इसे कार्यान्वित और मॉनिटर किया जाता है। और इस संस्थानिक ढांचे में राष्ट्रीय मिशन प्राधिकरण परियोजना और कॉमा परियोजना अनुमोदन बोर्ड और केंद्रीय स्तर पर राष्ट्रीय परियोजना निदेशालय और राज्य स्तर पर राज्य उच्चतर शिक्षा परिषद और राज्य परियोजना निदेशालय शामिल हैं। तो जो इतनी संस्थाएं हैं, ये उच्च शिक्षा आ, को मैं को प्रोत्साहन देने के लिए जो RUSA है उसको आ, इसको ये मॉनिटरिंग करती है RUSA की, ठीक है। देखिए, RUSA को एक संस्थानिक ढांचे के द्वारा कार्यान्वित और मॉनिटर किया जाता है। इस कार्यान्वित और मॉनिटर करने वाले संस्थानिक ढांचे के अंतर्गत कौन-कौन सी संस्थाएं शामिल हैं, इसमें देखिए आप, एक तो राष्ट्रीय मिशन प्राधिकरण कॉमा परियोजना अनुमोदन बोर्ड और केंद्रीय स्तर पर राष्ट्रीय परियोजना निदेशालय, राज्य स्तर पर राज्य उच्चतर शिक्षा परिषद और राज्य परियोजना निदेशालय इसमें शामिल है। तो इतनी संस्थाएं मिलकर RUSA को कार्यान्वित और मॉनिटरिंग करने का कार्य करती हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब इसमें इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। तो यह भी एक उच्चतर शिक्षा का महत्वपूर्ण टॉपिक है। यह है राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप या एनआरपी, ठीक है, नेशनल रिसर्च प्रोफेसरशिप। इसके बारे में हम देखेंगे।
भारत सरकार ने अध्येताओं यानी जो अध्यापन करने वाले अध्यापक हैं या प्राचार्य हैं, भारत सरकार ने अध्येताओं को ज्ञान के क्षेत्र में उनके द्वारा दिए गए योगदान के लिए मान्यता प्रदान करने हेतु प्रख्यात शिक्षाविदों और अध्येताओं को सम्मान देने हेतु उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप योजना प्रारंभ की थी। उन गौरवशाली व्यक्तियों को जिन्होंने पैंसठ वर्ष की आयु पूरी कर ली हो और अपने संबंधित क्षेत्र में विशिष्ट योगदान दिया हो और अभी भी अनुसंधान करने के योग्य हों, उन्हें राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसर के रूप में नियुक्त करने पर विचार किया जाता है। ठीक है, तो राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप यानी एनआरपी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, R.U.S.A. से ही संबंधित है ये। ठीक है, इससे संबंधित प्रश्न इसमें उच्च शिक्षा के क्षेत्र में भी पूछे जाते हैं। ठीक है, उच्च शिक्षा के लिए अगर आप कोई परीक्षा देते हैं जैसे कि नेट या स्लेट देते हैं तो वहाँ भी इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रवक्ता भर्ती में क्या जो स्क्रीनिंग टेस्ट है उसमें उसमें भी इसके पूछे जाने की संभावना है। इससे संबंधित प्रश्न पहले आ चुका है। ठीक है, इसलिए मैंने ये टॉपिक यहाँ पर चुना। तो इसमें राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप यानी एनआरपी ये है भारत सरकार के अध्येताओं को ज्ञान के क्षेत्र में उनके द्वारा दिए गए योगदान के लिए मान्यता प्रदान करने हेतु प्रख्यात शिक्षाविदों और अध्येताओं को सम्मान देने हेतु उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप योजना प्रारंभ की गई थी। उन गौरवशाली व्यक्तियों को जिन्होंने पैंसठ वर्ष की आयु पूरी कर ली हो और अपने संबंधित क्षेत्रों में विशिष्ट योगदान किया हो और अभी भी अनुसंधान करने के योग्य हों, उन्हें राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसर के रूप में नियुक्त करने पर विचार किया जाता है। मतलब कि ये जो फेलोशिप, ये प्रोफेसरशिप है, ये उन लोगों को प्रदान की जाती है जिन प्राचार्यों ने पैंसठ वर्ष की आयु पार कर ली हो और उन्होंने अपने संबंधित क्षेत्र में विशिष्ट योगदान दिया हो तथा अभी भी वे अनुसंधान करने के लिए और विशिष्ट योगदान देने के लिए योग्य हों, तो उन्हें राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसर के रूप में नियुक्त करने पर विचार किया जाता है। ठीक है, तो ये एक सम्मान देने की एक आ, एक सम्मान देने की योजना है, जिसके अंतर्गत जिसमें जो प्रख्यात शिक्षाविद हैं और प्राचार्य हैं, जिन्होंने जिन्होंने पैंसठ वर्ष की आयु पूरी कर ली हो और अपने क्षेत्र में विशिष्ट योगदान दिया हो और अभी भी अनुसंधान करने के लिए वो योग्य हों, तो उन्हें राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसर के रूप में नियुक्त करने पर विचार किया जाता है। ठीक है, और इसकी योजना, इसकी शुरुआत, इस योजना की शुरुआत उन्नीस सौ उनपचास में की गई थी। ठीक है, उन्नीस सौ उनपचास। आगे चलते हैं। हाँ, अब हम आते हैं अभ्यास प्रश्नों पर। ठीक है, तो इससे संबंधित हम अभ्यास प्रश्नों को देखेंगे। पहला प्रश्न है R.U.S.A. यानी RUSA किससे संबंधित है? तो ये है, इसका जो आ, पूर्ण नाम है वो है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। तो ये है उच्च शिक्षा से संबंधित है। ठीक है, तो ये है उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देने से, यानी उच्च शिक्षा प्रोत्साहन। मैं यहाँ पर प्रोत्साहन लिख देता हूँ। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है RUSA का पूर्ण नाम क्या है? तो RUSA R U S A इस तरीके से लिखा जाता है और इसका पूर्ण नाम हिंदी में ही है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। और इसी की तर्ज पर माध्यमिक शिक्षा में रमसा होता है, उसका फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, RUSA की शुरुआत भारत सरकार द्वारा कब की गई? तो ये की गई थी अक्टूबर 2013। 2013। अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है RUSA का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो RUSA का जो प्रमुख उद्देश्य है वह है उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देना, ठीक है। और इसके अंतर्गत वित्त पोषण द्वारा विभिन्न योजनाओं को प्रोत्साहन देना, ठीक है, जिससे और जिससे कि उच्च शिक्षा में अन्य सुधार किए जा सकें, ठीक है, उच्च शिक्षा में अन्य सुधार, ठीक है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, R.U.S.A. के तहत केंद्र सरकार द्वारा उच्च शिक्षा के लिए वित्त पोषण का अनुपात क्या है? तो ये है जो सामान्य राज्यों के लिए यह है पैंसठ अनुपात पैंतीस, जिसमें पैंसठ प्रतिशत केंद्र का यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का और पैंतीस प्रतिशत स्टेट गवर्नमेंट का भाग है। और विशेष राज्यों के लिए ये है नब्बे अनुपात दस, जिसमें नब्बे प्रतिशत हिस्सा केंद्र सरकार का है और दस प्रतिशत भाग इसमें राज्य सरकार का है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, R.U.S.A. पर केंद्र सरकार प्रतिवर्ष लगभग कितना रुपया खर्च करती है? तो R.U.S.A. पर केंद्र सरकार प्रतिवर्ष कितना रुपया खर्च करती है? देखिए, दो हज़ार दो हज़ार सोलह सत्रह से R.U.S.A. हर वर्ष प्रतिवर्ष पंद्रह सौ करोड़ रुपए खर्च करती है। ठीक है, पंद्रह सौ करोड़ रुपए उच्च शिक्षा के लिए खर्च करती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है एन एन आर पी क्या है? तो हमने देखा था एन आर पी है राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप। ठीक है, यानी नेशनल रिसर्च प्रोफेसरशिप प्रोफेसरशिप। ठीक है, तो इसके तहत पैंसठ वर्ष से अधिक वर्ष के जो प्राध्यापक हैं, प्राचार्य हैं, उनको ये नेशनल रिसर्च प्रोफेसरशिप प्रोफेसरशिप प्रदान की जाती है, जिन्होंने अपने क्षेत्र में विशेष योगदान दिया हो और अभी भी योगदान देने के लिए पात्र हों। ठीक है, आगे देखते हैं। हम्म, अगला प्रश्न है एनआरपी का संबंध किससे है? तो एनआरपी का संबंध है विश्वविद्यालय और महाविद्यालय के उच्च शिक्षा शिक्षकों से। ठीक है, उच्च शिक्षा शिक्षकों से या प्राचार्यों से।
ठीक है, जिनको जो आ, जो प्राचार्य पैंसठ वर्ष की आयु पार कर चुके हों। ठीक है, यहाँ पर हम लिख देंगे पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के आयु के। ठीक है, तो एनआरपी का संबंध किससे है? विश्वविद्यालय और महाविद्यालय के उच्च शिक्षा शिक्षकों से या प्राचार्यों से, जो कि पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के हों और जिन्होंने अपने क्षेत्र में अच्छा योगदान किया हो, उन्हें एनआरपी प्रदान की जाती है, यानी राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप उन्हें प्रदान की जाती है। आगे चलते हैं। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एनआरपी की शुरुआत भारत सरकार द्वारा कब की गई? तो ये की गई थी उन्नीस सौ उनपचास में। ठीक है, अगला प्रश्न है, एनआरपी का उद्देश्य क्या है? तो एनआरपी का उद्देश्य है पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के विशेष प्राचार्यों को सम्मानित करना और प्रोत्साहन देना। ठीक है, तो ये थी राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान या R.U.S.A. से संबंधित जानकारी, जिसके मैंने यहाँ कुछ प्रश्न लिए हैं और भी इससे प्रश्न बन सकते हैं। ठीक है, आप इसके, इसका अध्ययन कीजिए, एक बार फिर से देख लीजिए। एनआरपी का उद्देश्य क्या है? पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के विशेष प्राचार्यों को सम्मानित करना और प्रोत्साहन देना। एनआरपी की शुरुआत उन्नीस सौ उनपचास में हुई थी। और R.U.S.A. के तहत केंद्र और राज्य सरकारों के लिए जो वित्त पोषण का अनुपात है, सामान्य वर्ग के राज्यों के लिए यह है पैंसठ अनुपात पैंतीस और विशेष वर्ग के राज्यों के लिए यह है नब्बे अनुपात दस। R.U.S.A. पर केंद्र सरकार प्रतिवर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह से पंद्रह सौ करोड़ रुपए उच्च शिक्षा के लिए खर्च करती है। एनआरपी है राष्ट्रीय अनुसंधान फेलोशिप या नेशनल रिसर्च राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप है ये, ठीक है, फेलोशिप नहीं है, या नेशनल रिसर्च प्रोफेसरशिप है। और एनआरपी का संबंध किससे है? विश्वविद्यालय और महाविद्यालय के उच्च शिक्षा शिक्षकों से या प्राचार्यों से है जो कि पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के हों। ठीक है, अगला है R.U.S.A. यानी RUSA का संबंध किससे है? उच्च शिक्षा प्रोत्साहन से है, उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देने से है। RUSA का पूर्ण नाम राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान है। RUSA की शुरुआत अक्टूबर 2013 में हुई थी। RUSA का प्रमुख उद्देश्य उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देना, वित्त पोषण द्वारा विभिन्न योजनाओं को प्रोत्साहन देना और उच्च शिक्षा में अन्य सुधार। ठीक है, हाँ, ये राष्ट्रीय अनुसंधान प्रोफेसरशिप एनआरपी के बारे में है। उन्नीस सौ पचास में इसकी शुरुआत हुई थी। पैंसठ वर्ष अधिक आयु के जो प्राचार्य हैं उनको सम्मान देने की योजना है ये। और इसमें संस्थानिक अनुक्रम है जिनके द्वारा जिनके द्वारा RUSA को मॉनिटर जिस जिस जिसके जो RUSA के अंतर्गत जो संस्थाएं इन संस्थाओं के माध्यम से विश्वविद्यालय शिक्षा या उच्च शिक्षा को मॉनिटर किया जाता है। ठीक है, RUSA के संस्थानिक ढांचे द्वारा कार्यान्वित कार्यान्वित और मॉनिटर किया जाते हैं। आगे चलते हैं। इसके 2020 तक इसके तहत उच्च शिक्षा में नामांकन को तीस प्रतिशत तक बढ़ाने की योजना है और जो वंचित छात्र हैं उनको मुख्य धारा में लाना और और शिक्षा के समान अवसर प्रदान करना इसका उद्देश्य है। इसके घटकों के बारे में हमने देखा, ठीक है, और इसकी ये उद्देश्य और विशेषताएं हमने देखी। ठीक है, आप इनको देखिए, बिल्कुल बार बार इस वीडियो को देखिए। ठीक है, पृष्ठभूमि, अक्टूबर 2013 में इसकी स्थापना और विश्वविद्यालय शिक्षा या उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन करना इसका उद्देश्य है। प्रतिवर्ष 1500 करोड़ रुपए खर्च ये करती है उच्च शिक्षा पर। और अनुपात आप देखा नब्बे अनुपात दस और पैंसठ अनुपात पैंतीस का अनुपात आपने देखा, जिसके द्वारा जिसका उद्देश्य है, इस वित्त पोषण का उद्देश्य है समालोचनात्मक मूल्यांकन के आधार पर राज्यों को ये निधि दी जाती है और इसका उद्देश्य उच्च शिक्षा में समानता, पहुंच, उत्कृष्टता के मामलों को सुलझाने के लिए राष्ट्र की कार्य योजनाओं को अमल करना, उस उसमें उसको उसकी व्याख्या करना। और ये राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान भारत सरकार की प्रायोजित योजना है और जिसके तहत राज्यों के पात्र उच्चतर शिक्षा संस्थाओं को वित्त पोषण करने के उद्देश्य से 2013 में इसे प्रारंभ किया गया था। और इसका उद्देश्य राज्यों में उच्चतर शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रयास करना है। इस अभियान के द्वारा राज्यों के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में समानता, सभी की पहुंच और उत्कृष्टता बढ़ाने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। ठीक है, तो ये थी RUSA से संबंधित जानकारी। मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक तुरंत पहुँचे। तो आज ये एप्टीट्यूड से संबंधित जो सिलेबस है उसका एक टॉपिक मैंने अपलोड किया है। बाकी के जो शेष टॉपिक रह गए हैं उनको भी मैं जल्द ही अपलोड कर लूँगा ताकि आप लोग प्रवक्ता भर्ती की तैयारी आसानी से कर सकें। ठीक है, आप इस वीडियो को देखिए, बार बार देखिए, जिससे आपकी तैयारी बिल्कुल मजबूत हो जाएगी। और लेकिन आप लोग सब्सक्राइब करने में कंजूसी दिखा रहे हैं, व्यू आ रहा है लेकिन सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, तो आप लोग बिल्कुल बड़ी संख्या में सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरा हौसला भी बढ़े, मैं और मेहनत करूं और अच्छे वीडियो आपके सामने लेकर आऊँ। ठीक है, बाकी की जानकारी आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी तैयारी को जारी रखिए। ठीक है, इस वीडियो को बिल्कुल देखिएगा, बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाकी की बातें अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।